Good evening students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम एक नए टॉपिक सांची का महास्तूप के साथ आपके सामने हाजिर हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हम सांची का महास्तूप किसने बनवाया था और सांची का जो महास्तूप है उसकी जानकारी के बारे में आपको इस वीडियो में पढ़ाएंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले, बेल आइकन दबाएं। इन सब से आपको इतिहास से संबंधित परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। तो देखिएगा, पढ़ते हैं सांची का महास्तूप। सांची का महास्तूप सांची मध्य प्रदेश राज्य के रायसेन जिले में बेतवा नदी के तट पर स्थित एक छोटा सा गांव है। सांची मध्य प्रदेश के मध्य भाग में स्थित है। यहाँ कई बौद्ध स्मारक हैं जो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से बारहवीं शताब्दी के बीच के काल में हैं। सांची का महान मुख्य स्तूप मूलतः सम्राट अशोक महान ने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में बनवाया था। तो सांची का महान जो मुख्य स्तूप है उसको सम्राट अशोक महान ने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में बनवाया था। इसके केंद्र में एक अर्धगोलाकार ईंट निर्मित ढांचा था जिसमें भगवान बुद्ध के कुछ अवशेष रखे थे। इसके शिखर पर स्मारक को दिए गए ऊंचे सम्मान का प्रतीक रूपी एक छत्र है, एक छत्र था। भारत में बौद्ध धर्म के पतन के साथ ही सांची का स्तूप खंडित अवस्था को पहुंच गया। इस स्तूप में एक स्थान पर दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में तोड़फोड़ की गई थी। यह घटना शुंग सम्राट पुष्यमित्र शुंग के समय की मानी जाती है। यह माना जाता है कि पुष्यमित्र ने इस स्तूप का ध्वंस किया था और बाद में उसके पुत्र अग्निमित्र ने इसे पुनर्निर्मित करवाया था। तो देखिएगा, हमने पुष्यमित्र शुंग की धार्मिक नीति पढ़ी थी, उसमें हमने आपको बताया था कि पुष्यमित्र शुंग है वह बौद्ध धर्म का कट्टर कट्टरपंथी था और वह बौद्ध धर्म को मिटाना चाहता था, उसका पतन करना चाहता था। ठीक है, शुंग वंश के अंतिम वर्षों में स्तूप के मूल रूप का लगभग दुगुना विस्तार पाषाण शिलाओं से किया गया था। इसके गुंबद को ऊपर से चपटा करके इसके ऊपर तीन छतरियां एक के ऊपर एक, एक के ऊपर दूसरी करके बनवाई गई थी। ये छतरियां एक वर्गाकार मुंडेर के भीतर बनी थी। अपने कई मंजिलों सहित इसके शिखर पर धर्म का प्रतीक विधि का चक्र लगा था। यह गुंबद एक ऊंचे गोलाकार ढोल रूपी निर्माण के ऊपर लगा ऊपर लगा था। इसके ऊपर एक दो मंजिला जीने से पहुंचा जा सकता था। भूमि स्तर पर बना दूसरी पाषाण परिक्रमा एक घेरे से घिरी हुई थी।
इसके बीच प्रधान दिशाओं की ओर कई तोरण बने थे। द्वितीय और तृतीय स्तूप की इमारतें शुंग काल में निर्मित प्रतीत होती हैं, परंतु वहां मिले शिलालेख के अनुसार उच्च स्तर के अलंकृत तोरण शुंग काल के नहीं थे, इन्हें बाद के सातवाहन वंश द्वारा बनवाया गया था। इसके साथ ही भूमि स्तर की पाषाण परिक्रमा और महान स्तूप की पाषाण आधारशिला भी उसी काल का निर्माण है। सांची के स्तूप पर बुद्ध के जीवन की घटनाएँ दैनिक जीवन शैली से जोड़कर दिखाई गई हैं। इस प्रकार देखने वालों को बुद्ध का जीवन और उनकी वाणी भली प्रकार से समझ में आता है। इन पाषाण नक्काशियों में बुद्ध को कभी भी मानव आकृति में नहीं दर्शाया गया है, बल्कि कारीगरों ने उन्हें कहीं घोड़ा जिस पर वे अपने पिता के घर का त्याग करके गए थे, तो कहीं उनके पाद चिन्ह, कहीं बोधि वृक्ष के नीचे का चबूतरा जहां उन्हें बुद्धत्व की प्राप्ति हुई थी के रूप में दर्शाया है। सांची की दीवारों के बॉर्डरों पर बने चित्रों में यूनानी पहनावा भी दर्शनीय है। इसमें यूनानी वस्त्र, मुद्रा और वाद्य हैं, तो जो कि स्तूप के अलंकरण रूप में प्रयुक्त हुए हैं। रायसेन जिले में एक अन्य विश्व प्रसिद्ध स्थल भीमबेटका भी है। यहाँ छोटे बड़े अनेकों स्तूप हैं, जिनमें स्तूप संख्या संख्या सबसे स्तूप संख्या दो सबसे बड़ा है। चारों ओर की हरियाली भी अद्भुत है। इस स्तूप को घेरे हुए कई तोरण भी बने हैं। स्तूप संख्या एक के पास कई लघु स्तूप भी हैं। उन्हीं के समीप एक गुप्तकालीन पाषाण स्तंभ भी है। ये प्रेम, शांति, विश्वास और साहस के प्रतीक हैं। तो इस वीडियो में हमने सांची के स्तूप के बारे में जानकारी प्राप्त की, जिसको तोड़ने की कोशिश पुष्यमित्र शुंग ने की थी। ठीक है, तो इस वीडियो में ये एक छोटा सा वीडियो है, लेकिन जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है। कई बार पूछ लेते हैं इसके बारे में, तो आप वीडियो को अच्छे से देखिएगा। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।